अव्यक्त शिक्षाओं का अन्मूल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है जिन्दगी का अफसाना ये श्रंखला सर्वात्माओं के पेता परमात्माश्यव के द्वारा उचारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है अम शांती गॉर्लिवूर्ट स्टूडियो द्वारा प्रस्तुत अमुले रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वाकत है भक्ती में भक्त जन भिन भिन देवी देवताओं की पूजा भिन भिन रीती से करते हैं किसी देवी व देवता की पूजा रोज की जाती है तो किसी की किसी निर्धारत दिन पर की जाती है भिन भिन देवी देवताओं की पूजा व ववंदन के विधी विधान व कथाएं एक दूसरे से भिन होती है और यदि किसी मूर्ती का खंडन हो जाता है तो उसकी पूजा नहीं की जाती भक्ती के इस विस्तृत विभिनता को आज हम इश्वरी महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के इस पश्टी करण के लिए हमारे मद्दे है पुजा पिता ब्रह्मा कुमार इस ईश्वरी विश्विद्याले के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदर्नी राजयोभाय सहाब परसब आपका आज की एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है परसब बात करेंगे 17 ओक्टूबर 1987 के महावाक्यों पर इसका टॉपिक है ब्राम्भर जीवन का श्रेंगार पवित्रता परसब स्टार्टिंग में पर मात्मा कहते है कि उजनिये आत्माएं ही विश्व के लिए विशेश जहान के नूर बन जाते है जसे इस शरीर में नूर नहीं तो जहान नहीं ऐसे विश्व के अंदर पूजनिये जहान के नूर आप श्रेश्ठ आत्माएं नहीं तो विश्व का भी महत्व नहीं स्वाणन युग वादी युग वसतुप्रधान युग नया संसार आप विशेश आत्माओं से आरंब होता है नए विश्व के आधार मुरत पूजनीय आत्माई आप हो तो आप आत्माओं का कितना महत्व है तो सब इस महत्व को थोड़ा सपष्ट करें तो आत्माः ने अपने बच्चों को दो विशेश टाइटिल ये कि निंग regen नुर है आप मेरे बच्चे जहान के नूर है तो आखो में आखों में नूर का बहुत बड़ महत्व है आंके हूं लेकिन उसके अपतली एक नूर है वो अगर ना हो तो पुछ बह दे बढ़ सकते परमात्मा के रहे हैं, आप बच्चे सारे जहान के लिए नूर, और आपके द्वारा जो नया विश्विस्थापित हो रहा है, सत्यूग आने वाला है, वो सत्यूग की दुनिया की आप नियू है, आधार है, आप पुझनी आत्माओं की तरफ हर एक की नजर है, कि को सी आत्म की जो इस्थापना का कार्य परमात्मा कर रहे हैं, उस कार्य में आप सब बच्चे पुझनी अबन करके अपने पुझ्य सरोप में इस्थित हो करके इस दुनिया को ही ऐसा स्रेष्ट सत्यूग बना देते हो, जे, परमात्मा कहते हैं कि आप पुझ्य आत्माओं संसार के ल आप परिवर्तन होते हो, तो विश्व भी परिवर्तन होता है, इतने महान और महत्व वाली आत्माओं हो। तो ये पुझ्य आत्माओं के आधार से सारी स्रष्टी की गति और सदगति हो जाती है, लेकिन जब वही आत्माओं नीचे फिट से गिरने लगती है, उनके पीछे सारी स्रष्टी का भी पतन होता है, तो संगम युक्पर, परमात्मा के साथ हम मददगार बने हैं, साथी और अपने जीवन को इतना स्रेष्ट महान बनाया है। इसके आधार से जब हम बन जाते हैं तो हमारे पीछे सारे विष्व को सद्गति प्राप्त हो जाती है। तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चों के आधार पर ही सारी दुनिया का उत्थान और पतन रिर्धारित होता इस समय आपके जो उंची स्थिति बन रही है आपके पीछे सारे विष्व की आत्माएं आपको फालो करते उचाही तक पहुंचेंगे। और पिर जब आप फिर पुनर जनम में आएंगे तो आपके पीछे वो सव आत्माएं भी नीचे आएंगे। बिलकुल भासब सदा य पुज्य बनना क्योंकि ब्रामण सो देवता बनते हैं और देवताएं अर्थात पूजनिये। सभी देवताएं पूजनिये तो हैं फिर भी नमबरवार जरूर है। की उजा नहीं होती है। वैसे भी भक्ति मार्ग में गायन है कि ब्रामण सो देवताएं पर सब इस गायन के यथार्थ अर्थ को थोड़ा सपष्ट करें। हर देवता की नमबरवार अपने अपनी विधी से पूजा होती है। जिस आत्मा ने संगम पर इतनी उचाईयों को प्राप्त किया है। अवित्रता की धाना संपून जिति से जिसने की है। उसकी पूजा भी उसी विधी पूरुवक द्वा पर युक से प्रारम होती है। कोई की तो हर कर्म की पूजा होती है, हर समय पूजा होती है और कोई की कभी कभी होती है, कोई कोई कर्म की होती है। लेकिन उसका आधार है संगम युक पर ब्रामन जीवन। जितनी स्रेश्ट महान पवित्र जीवन संगम पर हमने बनाई है। उस आधार से हमें आधा कल्प तो प्रालब्द प्राप्त होती, उसके बाद जब भक्ति का शुरू होता है, तो वहाँ पर नंबर वार पूजा भी शुरू होती है, और हमारे जड़ मंदिरों से कई आत्मों की मनुकामना ही पूर्ण होती है, प्रमात्मा के कहते हैं कि कोई क कोई का विधी पूर्वक हर रोज श्रेंगार होता है, और कोई का श्रेंगार रोज नहीं होता है, उपर उपर से थोड़ा बहुत सजा लेते हैं, लेकिन विधी पूर्वक नहीं, कोई के आगे सारा समय कीर्तन होता, और कोई के आगे कभी-कभी कीर्तन होता है, इन सभी का कारण क्या है ब्राम्वन तो सभी कहलाते हैं ज्यान योग की पढ़ाई भी सभी करते हैं फिर भी इतना अंतर क्यूं धारणा करने में अंतर है इस समय अगर हमने फुल अपने आपको स्रंगार किया है ग्यान से, योग से, गुणों से, तो जितना हमारा इस समय दिब गुणों से स्रंगार हुआ है, उतना ही हमारी मूर्तियों का स्रंगार भक्तात्मा करती रहती हैं, सदाकाल के लिए करेंगी, उनके आगे सदा के जिन्हों ने इस समय परमात्मा के गुण गान के हैं, उनकी याद में निरंतर रहे हैं। तो संगम युक्य जो हमारी स्रेष्त धानाय है, उची श्तिति बनी है उसके आधार से भक्ति काल के अंदर ब्वक्तों के द्वारा भिन भिन रूप में उनकी माननतां और उनकी पूजा हो रही है। मंदिरों के आगे उसी तरह से किर्टन हो रहे हैं, हुजा हो रही है, आरती हो रही है, जिसने जितनी संगम पर धारनाएं की हैं, जितना स्रेष्ट जीवन इस समय उसने बनाई है, उस आधार से भक्त लोग उसको मानते हैं और पूछते हैं. सब कई बार हम कहते हैं कि याद के आधार पर यादगार, फिर आज हम कह रहे हैं कि धारना के आधार पर भी यादगार, धारनाएं हैं पवित्रता की, क्योंकि बिना पवित्रता के धारना के योग नहीं हो सकता, योग यथार तब हुआ, याद यथार तब रही जब आत्मा स पर है जितना सर्व प्रकार की पवित्रता को अपनाते हैं उतना ही सर्व प्रकार के पुझनिये बनते हैं और जो निरंतर विधी पूर्वक आदी अनादी विशेश गुण के रूप से पवित्रता को सहज अपनाते हैं वही विधी पूर्वक पुझे बनते हैं तो सब विध पवित्रता की धाना को एक नैशुरल रूप से जैसे सहज रूप से पालन किया, हमारा ये अनादी और आदी गुन है, पवित्रता, इसलिए इसको अपनाने में कोई मिहनत नहीं है, कोई युद्ध नहीं है, अगर हम इसको सहज रिती से अपना रहे हैं, परमात्मा की स्रीमत अनुसार, हम पवित्र और योगी जीवन वहतीत कर रहे हैं, संगम युक पर जितना हम इस दिभी गुन को, पवित्रता के गुन को, मन, वचन, कर्म से, संकल्प, सौपन से पालन करते हैं, उसी अनुसार हमारी भक्ति काल के अंदर पूजा बिधी पुरुवक होती है, परम परमात्मा संगम पर इस धारना पर विसेश जोड़ देते हैं, महत देते हैं, और कहते हैं, जब अपने अनादी और आदी स्मृति स्वरुप में इस्तित हो करके, मैं अनादी स्वरुप में कितनी पवित्र आत्मा हूं, और आदी में देव स्वरुप में भी कितनी पूज पुजी और पुजी और पुजी और पुजी बन जाते हैं। पुजी और सर्व के संपर्क में सदा, पवित्र, वृति, दृष्टी, वाइबरेशन से यथार्थ संपर्क संबंद निभाते हैं। इसको ही सर्व प्रकार की पवित्रता के परिभाशा को थोड़ा सबस्ट करें। वीकारी हैं जो पतित हैं बहुत में अजने को इस भाथ की नहीं है उनके संबंद संपर्क में उसका प्रभाव मेरे में उपर न पड़े मैं आत्मा जब के बीच में रहते हुए पवित्र भावनाओं में पवित्र संपर्थthe की शुरूप में इस्तित्र हुए हुए आपएद्ञाऊं के न कोई बनते हैं, अशी जब पवीत्रात्मंप encampалы पbet करेंते हैं। आपत्मी है, इस समय बनते हम पुजी परोगण होता है. अश्य उसके महाँन होते हैं, लुष की को सबसhan wr caucus हैं, तब शहरा बेहारा है, इस सम्मान प्रमात्मा करते हैं। आइसी पवित्रता को जिसने इस अंगम पर अपनाया है अखुद प्योर स्वच बनी है वो आत्मा इस सदाकाल के लिए पूजी जाती है प्रमात्मा के कहते हैं कि स्वप्न में भी स्वयम के प्रती या अन्य कोई आत्मा के प्रती सर्व प्रकार की पवित्रता में से कोई कमी ना हो. मानो स्वप्न में भी ब्रह्मचर्य खंडित होता है वह किसी आत्मा के प्रती किसी भी प्रकार की इर्श्या, आवेश्ता के वश कर्म होता या बोल निकलता है, प्रोध के अंशरूप में भी व्यावार होता है तो इसको भी पवित्रता का खंडन माना जाएगा. बहुत बड़ी बात है क्योंकि संगम उपर पर्मात्मा अपने बच्चों को किवल एक कामविकार पर विजय प्राप्त करने का ज्यान नहीं देते। पवित्रता में पांचों विकार आते हैं. संपून पवित्रात्मा वो है जिसने इन पांचों पर काम, प्रोध, लोब, मोहिंकार इन जो मूल पांच विकार है इन पर जिसने संपून विजय प्राप्त की तो परमात्मा के रहे हैं मानलो सोपन में भी आपका ब्रह्मचरी खंडित हो रहा है तो भी आपकी पवित्रता खंडित हो रही है प्रोध आ रहा है इडश्या के वस आप किसे से लड़ रहे हैं जगड रहे हैं, बात नहीं कर रहे हैं अंदर अंदर आवेश है, आवेग है तो परमात्मा कहते हैं यह आपकी संपून पवित्रता में बाधा है इसको आप अगर संपून जीत लेंगे इन विकारों पर संपून विजय हो जाएगी तब कहेंगे संपून पावन आत्माएं और वो संपून पावन आत्माएं संपून पुज रूप में निरंतर पुजी जाएंगी उनके यादगार मंदिर बनेंगे प्रमात्मा आगे कहते हैं कि सोचो, जब स्वपन का भी प्रभाव पढ़ता है, तो साकार में किये हुए कर्म का कितना प्रभाव पढ़ता होगा। इसलिए खंडित मूर्ती कभी पोजुनिये नहीं होती। खंडित मूर्तियां मंदिरों में नहीं रहती। आजकल के म्यूज में रहती हैं, बहाँ भक्त नहीं आते। सिर्फ यही गायन होता है कि बहुत पुरानी मूर्तियां है। बस। परमात्मा तो अपने बच्चों को संपून मूर्ती बनाना चाहते हैं। खंडित मूर्ती नहीं। खंडित मूर्ती तो वैसे भी मंदिर में रखी नहीं कोई भी अगर कोई अंग टूट जाएगा, बनाते समय कोई उंगली भी टूट जाएगी, तो उसको मूजियम में इस्थापित करेंगे, मंदिर में नहीं। तो परमात्मा कहते हैं, अगर मंदिल लायक बनना है, पूजी बनना है, तो आपको संपून पवितरता को इस संग में होगा, या फिर अपुरुषार्थ से वो अपनी खंडित जो स्थिती है उसको फिर से बना सकते हैं। बना सकते हैं क्योंकि यह पुरुषार्थी जीवन में संपून पवितरता हमारी अंतिम स्टेज गाई हुई है, सर्वगुन संपन, सुला कला संपून, संपून निर उसमें युद्ध नहीं किया, लेकिन सहज रीती से वो हमारी जीवन की धानाएं बनती गई हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम बिल्कुल प्योर आये हैं। आये तो सब विकारों से उत्पत्न हो करके हैं। यह बीज ही संसकार ही बीज विकारी है। उससे सरीर का निर्मान हु कहते हैं कि उन्होंने स्थूल अंगों के खंडित को खंडित कह दिया है, लेकिन वास्तव में किसी भी प्रकार की पवित्रता में खंडन होता है, तो वह पुझे पद से खंडित हो जाते हैं। ऐसे चारों प्रकार की पवित्रता विधी पूर्वक है, तो पूजा भी पवित्रता कहीं बच्चे अलबेलेपन में आने के कारण चाहे बड़ों को चाहे छोटों को इस बात में चलाने की कोशिश करते हैं कि मेरा भाव बहुत अच्छा है लेकिन बोल निकल गया वह मेरी एम ऐसी नहीं थी लेकिन हो गया जो कहते हैं कि हसी मजाक में कह दिया अधवा कर लिया यह भी चलाना है इसलिए पूजा भी चलाने जैसी होती है यह अलबेलापन संपूर्ण पुज्ज स्थिती को नंबरवार में ले आता है इसलिए बहुत ध्यान देने की आउस सकता है चारों प्रकार की पवित्रता मन, वच्चन, कर्म, सौपन यह जो चार प्रकार है परमात्मा कहते हैं इसमें हम चला न दें कि हाँ यह तो सब चलता है मन से या सौपन से कोई भी प्रकार के हमारे विचार गलत होते हैं तो हम कई बार चला देते हैं को नहीं ठीक है तो परमात्मा करें अगर इस समय चलाने माले बन गए बातों को बढ़ों के आगे चला दिया तो आपकी पूजा भी चलाने योगी मना तभी-कभी करेंगे लोग लेकिन सदाकाल के लिए पूजी आप बन जाएंगे उसके लिए संगम पर आपको संपून रित उन्हों की चारों प्रकार की पवित्रता स्वभाविक, सहज और सदा होगी उनको सोचना नहीं पड़ेगा लेकिन पवित्रता की धारणा स्वतैही यथार्थ संकल्प, बोल, कर्म और स्वप्न लाती है यथार्थ अर्थात एक तो युक्ति-युक्त, दूसरा यथार्थ अर्थात हर संकल्प में अर्थ होगा, बिना अर्थ नहीं होगा तर सब यथार्थ संकल्प, बोल, कर्म इसको थोड़ा स्पष्ट करें ल orbits सुन्दर रिति से परमातमा ने बताया कि अथार्थ माना किस संकल्प बोल करम मेंकुछ अर्थ है, कुछ भाव है. कई लों कि अशनकल्प चलाते हैं, बोलते रहते हैं, उसमें कोई अर्थ नहीं होता. वही आप कहना क्या चाहते हैं? आपका भाव क्या है? वही इसपष्ट नहीं होता. तो परमातमा कह रहे हैं, यथार्त है तो युक्ति-yुक्त है, यथार्त है तो उसमें कुछ अर्थ समाया हुआ है. अगर अर्थ सहित बोल हैं, प्राप्ति और उसको हम पवित्रते की स्टेज में गिन सकते हैं। अगर रिना एर्थ के ही सोपना रहे हैं, संकलब चल रहे हैं, बोल नी कर रहे हैं... वहना हमारी पवित्रता खंडित हो रही है। इसलिए परमात्मा बहुत सूक्ष्म रीती से हमारा ध्यान केच्वा रहे हैं। आप चेक करो और इस पर अटेंस अंदो इसको स्वाभाविक बना दो। कि स्वाभाविक रीती से हमारे पवित्र संकलब चलें। हमारे बूल इतने नैचुरल और मदूर हों तो किसी को भी आत्मा को डिस्टर्ब न करें। हमारे कर्म भी इतने सरल हों, सहज हों और हमारे स्वपनों में भी उसुद्धता आती जाए। तो जितनी ये चारो नियमों की हम धाना करते हैं, ध्यान रखते हैं, उतना हम पवित्र सरूप में इस्तित हो जाते हैं। और जब नैचुरल पवित्रता जीवन में आ जाती है, उसके आधार से फिर वो मूर्थी जो बनती है, उसकी ऐसी पूजा होती है। वो यादगार ऐसी कायम होती है। चाहरत वेले से रात्त्री तक परमात्मा की सरी मतनुसार उसके हर बोल, अर कर्म युकतियूकत ओर यथार्त हो रहे हैं। इसने इतना ध्यान रखा है। दिंचर्या में डिस्टर्ब न हुआ है न दूसरों को डिस्टर्ब कीया है। तब परमात्मा कहते हैं, इस संगम के इस पुर्षारत से पूरे ही कल्प में, आधा कल्प तो पूजी बनी हैं, और आधा कल्प उसकी पूजा हो रही है, वो बिधी पूर्वग और यथार्त रूप में होगी, अगर संगम पर उसने अपनी दिन्चर्या को ऐसा एक्यूरेट से दिन्चर्या प्रमात्मा कहते हैं, अगर ब्राम्भर जीवन के बनी हुई दिन्चर्या प्रमान, कोई भी कर्म यथार्त वन निरंतर नहीं करते, तो उसके अंतर के कारण पूजा में भी अंतर पड़ेगा, मानो कोई अम्रितवेले उठने की दिन्चर्या में विधी पूजा में भी उनके पुजारी भी उस विधी में नीचे उपर करते, अर्थात पुजारी भी समय पर उठकर पूजा नहीं करेगा, जब आया तब कर लेगा। कई मंदिरों में आप पुजारी लोग भले एक मंदिर खोल देते हैं, जो नींद की लहर में होते हैं, जो पूजा करते हैं उनको नींद आती है, तो परमात्मा कहते हैं, आपके पुर्सारत के आदार पर, इस समय आप अगर अलर्ट हो करके एकूरेट टाइम पर उखते है पर्मातमा कहते हैं, कि पवित्रता की धारणा बहुत महीन है, पवितरता के आधार पर ही कर्म की विधी और गती का आधार है पवितरता सिर्फ मूटी बात नहीं है ब्रह्मचारी रहे या निर्मोही हो गए सिर्फ इसको ही पवितरता नहीं कहेंगे पवितरता ब्रामण जीवन का श्रिंगार है तो हर समय पवित्रता के श्रिंगार की अनभूती चहरे से, चलन से औरों को हो द्रिष्टी में, मुक से, हाथों में, पाउं में सदा पवित्रता का श्रिंगार प्रत्यक्ष हो परमात्मा अपने बच्चों को हर प्रकार की द्रिष्टी, व्रत्ती, इस्म्रत्ती, हर एक इंदरी का सरंगार पवित्रता के द्वारा देखना चाहेते हैं पवित्र हैं, स्वच्छ हैं Weight से अलवेलापन और अगर कोई कर्म यथार्त युक्त युक्त नहीं हो रहा है तो परमात्मा केता है ये विकार है ये अपवित्रता है मानों कोई आलशे कर रहे हैं, योग में आलशे हैं, पढ़ाई के समय आलशे हैं सुच्टी आ रही है तो भी एक अपवित्रता है, अलबेलापन है, या हमारा कोई कर्म यथार्थ नहीं हो रहा है, तो परमात्मा कहते हैं, बहुत accurate हर कर्म में रहना, आल्ला से और अलबेलेपन से मुक्त रहना, अपने हर एक इंद्रिय को पवित्र स्वच बनाना, ये संपून पवित्रता है, त तब इस रंगार भक्ति के अंदर निरंतर अपने देवी देऊताओं का भक्तात्मा करती है, तो आज हमने संपून पवित्रता को बहुत ही विस्तरत रूप से जाना, तो इस पश्टी करण के लिए आपका बहुत-बहुत धनिवाद, ओम शांति, दर्शकु आज के महावा के पूजनिये बनते हैं. परमात्मा ने कहा कि मन, वानी, कर्म और स्वपन की पवित्रता, इसी को कहते हैं संपून पवित्रता. परमात्मा ने कहा कि पवित्रता के आधार पर ही कर्म की विधी और गती का आधार है, आतेहा में पवित्रता को पून रीती अपने चहरे और चलन में अपना कर उसका श्रिंगार करना है तर्शक्वाज के महावाक्यों से संबंदित यदि आपके मन में कोई भी प्रेशन है तो आप हमें एमेल कर सकते हैं हमारा एमेल आईडी है amolaratna at the rate bollywoodstudio.org अगले एपिसोड में हम इनी महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त, ओम शान्ते मुखे सार सर्व प्रकार की पवित्रता क्या है? संकल्प बोल और कर्म में, सर्व अर्थात ज्यानी और अज्यानी आत्माओं के संपर्क में सदा, पवित्र वृत्ती, दृष्टी, माइब्रेशन से यथार्थ संपर्क संबंध निभाना अपवित्रता शब्द का गोईय अर्थत किसी के प्रती किसी भी प्रकार की इर्ष्या, क्रोध के अन्श रूप में भी व्यवहार होना भी पवित्रता का खंडन है आलस्य और अलबेलापन भी विकार है, जो यथार्थ कर्म नहीं है, भह विकार है तिन चर्या में उपर नीचे होना तिधी पूर्वक न चलना भी अपवित्रता का अन्श है पवित्रता के आधार पर ही कर्म की विधी और गती का आधार है इस श्रंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज इश्वरिय विश्व विध्यार लेके सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए गौडलीवोड स्टूडियो से संपर्क करें कर दो स्टूड़ ब्रह्मा करें